हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। इस चैनल पर हम डिफरेंट डिफरेंट एमसीक्यू सॉल्व करते हैं, वन लाइनर के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर डिस्कस करते हैं। तो ये सब जो एमसीक्यूज होते हैं सभी फार्मा एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। जी पैट, नाइपर, ड्रग इंस्पेक्टर और स्टेट PHARMACIST EXAM जो हैं सभी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाली वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिलते रहें। तो आज हम इस वीडियो में क्या डिस्कस करेंगे, आज हम ठीक है क्या पढ़ेंगे, human anatomy and physiology का रिवीजन करेंगे। ठीक है, तो पहले प्रीवियस वीडियो का क्वेश्चन था उसको देख लेते हैं। ये क्वेश्चन था therapeutic index is the ratio of, options थे इसके toxic dose and therapeutic dose, therapeutic dose and percentage response, toxic dose and percentage of toxic response, none of the above. तो therapeutic index is ratio of, तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ठीक है, आपने बिल्कुल इसका सही आंसर दिया था ऑप्शन ए, टॉक्सिक डोज और थेरेप्यूटिक डोज का रेशियो होता है थेरेप्यूटिक इंडेक्स। अब नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है which one of these group is a universal donor. तो ऑप्शंस हैं ये blood group A, B, A B या ओ। तो यूनिवर्सल डोनर कौन सा होता है, ब्लड ग्रुप ओ होता है। ठीक है, वो यूनिवर्सल डोनर होता है। और जो ब्लड ग्रुप ए बी होता है ये क्या होता है, यूनिवर्सल रिसीवर होता है। नेक्स्ट है which one of these leucocytes are present in major concentration. Options है न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स, लिम्फोसाइट्स। तो इनमें से कौन सी ल्यूकोसाइट्स, मतलब कौन सी ल्यूकोसाइट को डब्ल्यू बी सीज भी बोलते हैं, कौन सी डब्ल्यू बी सी है जिसकी सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन में प्रेजेंट होती है। तो देखो इसका वैसे आंसर होगा ये न्यूट्रोफिल्स होगा। ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। तो देखो डब्ल्यू बी सीज को ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं। और जो डब्ल्यू बी सीज होती है दो, दो टाइप की होती है, एक तो ग्रैनुलोसाइट होती है और एक, एक ग्रैनुलोसाइट्स होती है। तो ग्रैनुलोसाइट्स में कौन कौन सी आती है, ये न्यूट्रोफिल्स आती हैं, इसमें इओसिनोफिल्स आती है और बेसोफिल्स आती है। और जो एक ग्रैनु एक ग्रैनुलोसाइट्स होती है इसमें लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स आती है। ठीक है, तो अब ये इनका परसेंटेज दिया हुआ है कितनी परसेंट होती है, ये न्यूट्रोफिल सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट होती है, इओसिनोफिल होती है वन टू फोर परसेंट होती है और बेसोफिल्स होती है जीरो टू वन परसेंट। और जो लिम्फोसाइट है ये twenty five to thirty percent होती है और मोनोसाइट होती है फाइव टू टेन परसेंट। तो इन्होंने पूछा था मेजर कंसंट्रेशन में तो कौन सी हो गई, ये न्यूट्रोफिल्स हो गई। और सबसे लीस्ट पूछे, सबसे कम कंसंट्रेशन में कौन सी होती है, तो ये बेसोफिल है, ये हो जाएगा बेसोफिल सबसे कम है, जीरो टू वन परसेंट है। नेक्स्ट है Life span of erythrocyte is, options है one twenty days, thirty to twenty days, eight to eleven days या हंड्रेड डेज। तो जो रेड ब्लड सेल्स होती है, इरिथ्रोसाइट है इसका, आरबीसीज भी बोलते हैं इनको, तो इनका लाइफ स्पैन कितना होता है, वन ट्वेंटी डेज होता है, ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। और जो ये थर्टीन टू ट्वेंटी डेज किसका लाइफ स्पैन होता है, ये होता है डब्ल्यू बी सीज जो होती है, वाइट ब्लड सेल्स जिनको कहते हैं, इनका होता है ये लाइफ स्पैन। और जो एट टू इलेवन डेज है ये किसका लाइफ पीरियड है या लाइफ स्पैन भी बोल सकते हैं। प्लेटलेट्स जो होती है ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करती है प्लेटलेट्स, ठीक है, इनका लाइफ पीरियड कितना होता है, एट टू इलेवन डेज होता है। तो इसमें एक क्वेश्चन में ही हमने तीन क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। नेक्स्ट है erythrocyte count in a normal blood is, तो ऑप्शंस है four point five to six point five million per M M cube, four thousand to eleven thousand cells per M M cube, ये क्या है one lakh fifty thousand to four lakh fifty thousand per M M cube, two point five to three point five million per M M cube. तो इरिथ्रोसाइट जो काउंट होता है इरिथ्रोसाइट, इरिथ्रोसाइट का, ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, four point five to six point five million per M M cube हो जाएगा। और इसमें जो ये सेकंड ऑप्शन है ये four thousand to eleven thousand क्या होता है, ये होता है average total number of W B Cs होती हैं, ठीक है, ये डब्ल्यू बी सीज का लिखा हुआ है और ये थर्ड लिखा हुआ प्लेटलेट्स का, ठीक है। ये one lakh fifty thousand to four lakh fifty thousand जो पर एम एम क्यूब होती है, ये क्या होती है, average number of platelets per cubic M M of blood, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि average number of platelets per cubic M M of blood कितना होता है, हम्म, तो ये हमें ध्यान रखना है, ठीक है। ऑप्शन में ऐसे one point five lakhs to four point five lakh भी आ सकता है, तो हमें हर तरीके से पता होना चाहिए। नेक्स्ट है erythrocyte are formed in, option है red bone marrow, liver, spleen, none. तो इरिथ्रोसाइट कहाँ पर बनती है, इनकी फॉर्मेशन कहाँ पर होती है, रेड बोन मैरो में होती है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। और इसमें ऑप्शंस में जो लीवर और स्प्लीन जो है ना, यहाँ पर किस, ये जो फिटस होता है, फिटस में, हम्म, तो during fetal life RBC formation take place in liver and spleen, ठीक है। ऐसे भी क्वेश्चन आता है फिटस के अंदर जो आरबीसी की फॉर्मेशन होती है वो कहाँ पर होती है, ठीक है। तो फिटस के अंदर आरबीसी की फॉर्मेशन स्प्लीन में होती है और लीवर में होती है। नेक्स्ट है which one of these cell is non nucleated, options है red blood cells, RBC, basophils, lymphocytes, leucocyte. तो नॉन न्यूक्लिएटेड कौन सी होती है, ये आरबीसीज होती है, इनके अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट है lymphatic tissue are concerned with, option है lymph node, spleen, Peyer's patches, all of them. तो लिम्फेटिक टिश्यूज में ही सारे ही आते हैं, lymph node, spleen, Peyer's patches, thymus भी होता है इसमें, टॉन्सिल्स भी होते हैं, ये सब लिम्फेटिक टिश्यूज में आते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है axon and dendrites are part of, option है cardiac muscles, visceral muscles, neurons या ब्रेन। तो एक्सोन्स, डेंड्राइट्स किसके पार्ट होते हैं? न्यूरॉन्स के पार्ट होते हैं, ठीक है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। Next non striated muscle tissue is, तो इसके ऑप्शन है under the control of will, not under the control of will, both या नन। तो नॉन स्ट्रेटेड का मतलब होता है not under the control of will, इसका ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। जो अन-, कन-, जो ये जी under the control of will जो होती है इनको बोलते हैं स्ट्रेटेड बोलते हैं, स्ट्रेटेड मसल्स बोलते हैं, या इनको वॉल्यूंट्री मसल्स बोलते हैं, ठीक है। ये कौन सी होती है जो वॉल्यूंट्री होती है, स्ट्रेटेड होती है, ये होती है स्केलेटल मसल्स जो होती है वो होती है, ठीक है। और जो नॉन स्ट्रेटेड होती है जिनको इनवॉल्यूंट्री भी बोलते हैं, इनके एग्जाम्पल में आता है स्मूथ मसल्स जो होती है ना वो होती है। नेक्स्ट है which one of these is a connective tissue, options है blood, sarcomere, keratinized cell, none of the above. तो कनेक्टिव टिश्यू में क्या आता है? ब्लड आता है, ठीक है। तो कनेक्टिव टिश्यू के और भी एग्जांपल्स देख लेते हैं, ठीक है। एक तो ब्लड हो गया, वो बोन है, कार्टिलेज है, adipose tissue, white fibrous tissue, yellow elastic tissue और लिम्फोइड टिश्यू, ये सब किसमें आते हैं? कनेक्टिव टिश्यू में आते हैं। नेक्स्ट है protein is synthesized by, options है ribosomes, Golgi complex, endoplasmic reticulum, lysosomes. तो प्रोटीन की सिंथेसिस होती है कहाँ पर? तो इसका क्या हो जाएगा? राइबोसोम्स हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। राइबोसोम को क्या बोलते हैं? फैक्ट्री ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस भी बोलते हैं राइबोसोम्स को। और जो इसमें गोल्जी कॉम्प्लेक्स है ये क्या करते हैं? गोल्जी कॉम्प्लेक्स क्या करते हैं? Store, packs and modified the product in vesicles, ठीक है। ये क्या करते हैं, जैसे प्रोटीन है ये सिंथेसाइज हुआ तो इसको क्या करेंगे? स्टोर करेंगे, ठीक है, उसको स्टोरेज का काम करते हैं, मेनली इनका स्टोरेज का काम होता है गोल्जी कॉम्प्लेक्स का, ठीक है। Main function is packaging and secretion of proteins, ठीक है। ये पैकेजिंग करते हैं, प्रोटीन्स को सिक्रेट करते हैं। हम्म, और क्या है, it package it into membrane bound vesicles which are then transported to various destination, ठीक है। हम्म, इनको क्या करते हैं, पैकेज करते हैं, जैसे प्रोटीन्स है, प्रोटीन्स को क्या करेंगे, उनका पैकेजिंग करेंगे मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स में, फिर उसके बाद क्या होते हैं, जहाँ पर उनको जाना होता है वहाँ पर ये उनको ट्रांसपोर्ट करते हैं। अ, इसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और लाइसोसोम जो है इसको सुसाइडल बैग भी बोलते हैं लाइसोसोम को। नेक्स्ट है Smooth endoplasmic reticulum is associated with options हैं it participate in the production of phospholipids, the chief lipid in cell membrane and are essential in the process of metabolism. Next option है smooth endoplasmic reticulum does not have ribosomes. Smooth endoplasmic reticulum transports the product of rough endoplasmic reticulum to other cellular organelles, specially the Golgi apparatus. Next option है ऑल ऑफ द अबव। तो ये स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में सारी ही बातें बिल्कुल सही हैं, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, ठीक है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, ये तो एक तो होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एक होता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे क्या होता है, राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, और जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है इसके ऊपर कोई राइबोसोम्स प्रेजेंट नहीं होते, ठीक है। तो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर तो राइबोसोम है, तो उसमें तो क्या होगी, प्रोटीन सिंथेसिस होएगी। तो फिर ये क्या करते हैं, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करते हैं, जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर प्रोटीन बनता है तो क्या करते हैं, ये उस प्रोटीन को ट्रांसपोर्ट करते हैं, कहाँ पर, गोल्जी एपरेटस के पास लेके आते हैं, ठीक है। क्योंकि फिर वहाँ पर क्या होता है, गोल्जी एपरेटस क्या करेगा, उसको स्टोर करता है, उसको पैकेजिंग का काम करता है, फिर आगे उसको ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है, डेस्टिनेशन पे जहाँ पर उसको उसका फंक्शन होता है वहाँ पर। तो ये इसका भी ये भी फंक्शन है, it participate in the production of phospholipids के प्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करता है, chief lipid in cell membrane, ठीक है, and are essential in the process of metabolism. तो ये सारे इसके किसके बारे में है, जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। और एक और बात क्या है, production and secretion of thyroid hormone, ठीक है। जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ये स्टीरॉयड हार्मोन है, उसका भी प्रोडक्शन और सिक्रेशन करता है। तो ये सब बातें हैं जो हमें स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पॉलीसाइथीमिया is, option है increased number of RBCs, increased number of WBCs, increased number of platelets, increased erythrocyte sedimentation rate. तो पॉलीसाइथीमिया होता है इंक्रीज नंबर ऑफ आरबीसीज, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। और अगर इंक्रीज नंबर ऑफ डब्ल्यूबीसीज होता है उसको बोलते हैं ल्यूकोसाइटोसिस बोलते हैं। और अगर होता इंक्रीज नंबर ऑफ प्लेटलेट्स होता तो उसको क्या बोलते हैं, थ्रोम्बोसाइटोसिस बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है थ्रोम्बोसाइटोपिनिया is, option है decrease WBC count, decrease platelet count, decrease RBC count, none of the above. तो थ्रोम्बो, थ्रोम्बोसाइट्स जो थ्रोम्बो, थ्रोम्बोसाइट्स है प्लेटलेट्स के लिए यूज करते हैं, ठीक है। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया का मतलब होगा decrease platelet count, option B right हो जाएगा। और ये डिक्रीज डब्ल्यूबीसी काउंट को बोलता है ल्यूकोपीनिया, ठीक है। पीनिया से वर्ड से हम समझेंगे डिक्रीज है, और ये साइटोसिस में क्या है, इंक्रीज है, इनका मतलब ये होता है। और डिक्रीज आरबीसी काउंट कम हो जाता है तो किसमें होता है, एनीमिया में होता है, आरबीसी काउंट कम होता है, ठीक है। तो अब आप देख लीजिए एक क्वेश्चन से हमने कितने सारे क्वेश्चन डिस्कस कर लिए। नेक्स्ट है मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, जिसको मैक्रोसाइटिक एनीमिया भी बोलते हैं, अकर ड्यू टू, ऑप्शंस है deficiency of iron, due to Bone marrow suppression, deficiency of vitamin B twelve and folic acid, haemolytic anaemia. तो मेगालोब्लास्टिक एनीमिया जो होता है ये होता है deficiency of vitamin B twelve and folic acid, ठीक है। तो ये उसका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। और ये जो डेफिशिएंसी ऑफ आयरन, आयरन की डेफिशिएंसी से जो एनीमिया होता है उसको बोलते हैं हाइपोक्रोमिक एनीमिया बोलते हैं। और जो due to bone marrow suppression की वजह से, बोन मैरो के सप्रेस होने से जो एनीमिया होता है उसको क्या बोलते हैं, ए प्लास्टिक एनीमिया बोलते हैं, और इसको हाइपोप्लास्टिक एनीमिया भी बोल सकते हैं, ठीक है। हीमोलिटिक एनीमिया जो होता है ये डिजीज़ के अंदर जैसे कि कुछ ड्रग्स होती है जैसे प्राइमाक्विन है, डेप्सोन है, ये हीमोलिटिक एनीमिया कोज कराती हैं। और जैसे डिजीज़ के अंदर मलेरिया है, मलेरिया के अंदर भी क्या होता है, हीमोलिटिक एनीमिया हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the blood is propelled, propelled to lungs for oxygen through. Options है left ventricle, right ventricle, left atrium, right atrium, ठीक है। तो जो हार्ट होता है उसके अंदर चार चैम्बर्स होते हैं, ठीक है, दो ओरिकल होते हैं, दो वेंट्रिकल होते हैं, सब आपको पता ही है, ठीक है। तो जैसे हार्ट की एक तरफ होती है, जैसे इधर राइट साइड होती है, इधर लेफ्ट साइड होती है, ठीक है। तो राइट साइड में कौन सा टाइप का ब्लड होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ठीक है। जो सुपीरियर और इंफीरियर वीना केवाज होती हैं, ये जो इम्प्योर ब्लड्स को लेके आती हैं, कहाँ पर लेके आती है, राइट एट्रियम में लेके आती हैं, ठीक है। देखो इसमें लिखा हुआ है venous return is received by right atrium. ये राइट एट्रियम में तो राइट साइड में हार्ट के क्या होता है, इम्प्योर ब्लड होता है, जिसको ऐसे भी क्वेश्चन आता है इम्प्योर ब्लड जो होता है हार्ट की कौन सी साइड में होता है, तो राइट साइड में इम्प्योर ब्लड होता है या डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी बोल सकते हैं। और लेफ्ट साइड में कौन सा होता है, प्योर ब्लड बोलेंगे या ऑक्सीजनेटेड ब्लड बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन में क्या था, blood is propelled to lungs for oxygen through. तो इसमें क्या है, ब्लड को लंग्स के पास जाना है ऑक्सीजन के, तो कहाँ से जाएगा, तो देखो इम्प्योर ब्लड पहले तो राइट एट्रियम में आएगा, राइट एट्रियम से जाएगा राइट वेंट्रिक्यूल, वेंट्रिकल के पास, फिर राइट वेंट्रिकल जो होता है वहाँ से जाता है लंग्स में, तो कहाँ से गया, राइट वेंट्रिकल से, ठीक है। राइट वेंट्रिकल से कहाँ जाएगा, लंग्स के पास जाएगा, फिर लंग्स के पास से फिर प्योर होके ब्लड कहाँ आता है, लेफ्ट एट्रियम में आता है, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल से फिर पूरी की पूरी बॉडी में ओटा के थ्रू, पहले ओटा में जाता है, ओटा से फिर सारी बॉडी में ब्लड पंप होता है, ठीक है। तो देखो ये मैंने इसके बारे में क्या लिखा हुआ है, right atrium venous return is received by right atrium, ठीक है। राइट एट्रियम में सारा इम्प्योर ब्लड आता है, वहाँ से राइट वेंट्रिकल के पास जाता है, राइट वेंट्रिकल क्या करता है, फिर ब्लड कहाँ पर जाता है, राइट वेंट्रिकल से लंग्स के पास जाता है, ठीक है। फिर लंग्स के, लंग्स के बाद फिर ब्लड कहाँ पर आता है, देखो oxygenated blood from pulmonary veins, ध्यान रखना है, ठीक है।
अब लंग्स के पास जाके ब्लड प्योर हो गया। अब ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है ये क्या करेगा, पल्मोनरी वेन्स होती हैं, इस ब्लड को लेके आएंगी, ठीक है। पल्मोनरी वेन्स कहाँ पर लेके आएंगी, is received by left atrium, ठीक है, लेफ्ट एट्रियम में आएगा। लेफ्ट एट्रियम से कहाँ जाएगा, लेफ्ट, अ, वेंट्रिकल में जाएगा। लेफ्ट वेंट्रिकल से फिर ओटा में जाता है, ओटा से रेस्ट ऑफ द बॉडी, ठीक है, सारी की सारी बॉडी में चला जाता है ब्लड। तो देखो ये जो पल्मोनरी वेन्स है, ऐसा क्वेश्चन भी आता है, only vein which carry oxygenated blood is, कौन, जैसे वेन्स होती है वो तो जनरली क्या होता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, मतलब इम्प्योर ब्लड कैरी करती है। बट जो पल्मोनरी वेन्स होती हैं ये ओनली वेन्स हैं जो क्या कैरी करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। ऐसे ही पल्मोनरी आर्टरी के बारे में होता है, सारी की सारी आर्टरी में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, लेकिन पल्मोनरी आर्टरी में क्या होता है, डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मैंने इसी में ही कवर कर दिया इसको भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Purkinje fibre is present in, option है kidney, heart, spleen, none of these. तो सभी को पता है किसमें होते हैं, हार्ट में होते हैं ये पुरकिंजे फाइबर्स। नेक्स्ट वही क्वेश्चन आ गया, देखो अब only artery which contain deoxygenated blood is, option है pulmonary artery, inferior vena cava, coronary artery या सुपीरियर वीना केवा। तो इसमें कौन सा हो जाएगा, कौन सी आर्टरी है ये, पल्मोनरी आर्टरी हो जाएगा, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है cardiac cycle time is, option है point eight second, one minute, ten second, one point five zero second. तो कार्डियक साइकिल का टाइम क्या होता है, पॉइंट एट सेकेंड होता है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है pacemaker of heart is, option है S A node, A V node, bundle of His, Purkinje fibre, ठीक है। तो पेस मेकर कौन सा होता है, एस ए नोड होता है, ठीक है। और जो ए वी नोड है इसको रिजर्व पेस मेकर भी बोलते हैं ए वी नोड को। नेक्स्ट है right side of heart contain, तो अभी मैंने आपको बताया था राइट साइड में कौन सा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, इम्प्योर ब्लड भी बोलते हैं। तो इसके ऑप्शन है pure blood, impure blood, lymph या नन ऑफ द अबव। तो राइट साइड में कौन सा होता है, ये इम्प्योर ब्लड हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है succus entericus is related to, option है pancreatic juice, intestinal juice, both या नन। तो सक्कस एंटेरिकस किसको बोलते हैं, इंटेस्टिनल जूस को बोलते हैं, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है colon is related to, option है large intestine, duodenum, jejunum, ileum. तो कोलोन रिलेटेड होता है सिक्कम, कोलोन, कोलोन रेक्टम, ये किसके पार्ट होते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन के पार्ट होते हैं, ठीक है। और ये जो ड्यूओडिनम, जिजिनम, इलियम है ये स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट्स होते हैं।
ठीक है, तो स्मॉल इंटेस्टाइन होती है वो लार्ज इंटेस्टाइन से बड़ी होती है, ठीक है। ये अप्रोक्सीमेट थ्री टू फाइव मीटर तक होती है स्मॉल इंटेस्टाइन, और जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है one point five metre long होती है ये। नेक्स्ट है which one of these gland is both endocrine and exocrine function. Options है liver, pancreas, parotid gland, duodenum. तो कौन सी ग्लैंड है जिस जो एक्सोक्राइन भी होती है एंडोक्राइन भी होती है, उसको हिट्रोक्राइन ग्लैंड बोलते हैं। तो ये पेनक्रियाज होता है, ठीक है। पेनक्रियाज जो होता है ये एंडोक्राइन सिक्रेशन भी करता है और एक्सोक्राइन सिक्रेशन भी होती है इसके। एंडोक्राइन में जैसे इंसुलिन है, ग्लूकागोन है, सोमैटोस्टेटिन, ये हार्मोन सिक्रेट करता है। तो इंसुलिन तो पेनक्रियाज में आइलेट ऑफ लैंगरहैंस होते हैं, उनकी बीटा सेल से इंसुलिन सिक्रेट होता है, अल्फा सेल से ग्लूकागोन सिक्रेट होता है और डेल्टा सेल से सोमैटोस्टेटिन सिक्रेट होता है, ठीक है। और जो एक्सोक्राइन सिक्रेशंस होते हैं उसमें कौन कौन से आते हैं, ये ट्रिप्सिनोजन, कीमोट्रिप्सिनोजन, लाइपेज, ये सारे एंजाइम्स होते हैं जो पेनक्रियाज से सिक्रेट होते हैं। और ठीक है, तो इसलिए इसको क्या बोलती है, बोथ एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन फंक्शन होते हैं इसके पेनक्रियाज के। और जो लीवर है ये क्या होता है, largest gland of human body. अगर क्वेश्चन आता है largest gland of human body कौन सा है, तो हम क्या बोलेंगे, लीवर होता है, ठीक है। लीवर का वेट कितना होता है, one to two point three kilogram तक होता है इसका, एक से दो पॉइंट तीन किलोग्राम तक है इसका वेट लीवर का। नेक्स्ट है bile is formed in, option है liver, gall bladder, pancreas, duodenum. तो सभी को पता है बाइल की फॉर्मेशन लीवर में होती है और बाइल स्टोर कहाँ पर होता है, गोल ब्लैडर में होता है। नेक्स्ट है C shaped hyaline cartilage are present in, option है larynx, trachea, pharynx, none of these. तो सी शेप जो हाइलाइन कार्टिलेज होते हैं ये किसमें होते हैं, ट्रैकिया के अंदर होते हैं, ठीक है। तो ट्रैकिया को विंड पाइप भी बोलते हैं और इसकी लेंथ होती है ten to eleven centimetre length होती है ट्रैकिया की। ये क्वेश्चन भी एक बार आया हुआ है, ठीक है। ट्रैकिया की लेंथ और ट्रैकिया को विंड पाइप बोलते हैं। और ट्रैकिया में क्या होता है, trachea consist of sixteen to twenty incomplete C shape ring of hyaline cartilage, ठीक है। ये ट्रैकिया के अंदर हाइलाइन कार्टिलेज होते हैं। और जो लैरिंग्स है इसको वॉइस बॉक्स भी बोलते हैं। और जो लैरिंग्स के बारे में क्या है, इसको वॉइस बॉक्स बोला है। और इसके अंदर क्या होते हैं, थायराइड कार्टिलेज होते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, एडम्स एप्पल भी बोलते हैं। ये लैरिंग्स के अंदर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है right and left lung are divided into, options है three lobes and two lobes respectively, two lobes and three lobes respectively, three lobes each, none of the above. तो लंग्स की राइट और लेफ्ट लोब होती है, उसमें राइट में थ्री लोब्स होती है, लेफ्ट में टू लोब्स होती है। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है basic unit of kidney, option है nephron, glomerulus, loop of Henle, neurons.
तो ये भी सभी को पता होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है। किडनी की बेसिक यूनिट क्या होती है? नेफ्रॉन्स होते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है polyuria is a condition characterized by increased urine formation, appearance of glucose in urine, appearance of protein in urine, all of the above. तो पॉलीयूरिया का मतलब क्या होता है? इंक्रीज यूरिन फॉर्मेशन होता है, ठीक है। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। और ये जो appearance of glucose in urine क्या बोलते हैं इसको? ग्लाइकोज यूरिया टर्म यूज करते हैं इसके लिए, ठीक है। और जो appearance of protein in urine होता है तो इसके लिए कौन सी टर्म होती है? प्रोटीन यूरिया होता है। नेक्स्ट है growth hormone is released from, option है pituitary gland, thyroid, parathyroid gland, parotid gland. तो ग्रोथ हार्मोन रिलीज होते हैं, किससे रिलीज होते हैं? ये देखो, ये होते हैं ये पिट्यूटरी ग्लैंड से। पिट्यूटरी को मास्टर एंडोक्राइन ग्लैंड भी बोलते हैं। तो ग्रोथ हार्मोन ये पिट्यूटरी से ही सिक्रेट होते हैं। तो पिट्यूटरी जो है इसकी तीन लोब्स होती है, एंटीरियर लोब होती है, एक मिडिल लोब होती है, एक पोस्टीरियर लोब होती है, ठीक है। तो एंटीरियर लोब जो होती है वो सिक्रेट करती है ग्रोथ हार्मोन। एंटीरियर लोब होती है पिट्यूटरी की, इससे ग्रोथ हार्मोन सिक्रेट होते हैं, एक प्रोलैक्टिन हार्मोन भी सिक्रेट होता है, ए सी टी एच और गोनाडोट्रोपिन जिसमें F S H, L H आते हैं और टी एस एच, ये सारे हार्मोन्स जो है एंटीरियर पिट्यूटरी से सिक्रेट होते हैं, ठीक है। थायराइड ग्लैंड से कौन कौन से हार्मोन है? टी थ्री, टी फोर और कैल्सिटोनिन भी होता है इसमें, ठीक है। पैराथायरॉयड हार्मोन ग्लैंड जो है पैराथॉर्मोन्स होते हैं, इसे सिक्रेट होते हैं। और पैरोटिड ग्लैंड होती है ये, ये जो सलाइवरी ग्लैंड का पार्ट होती है। नेक्स्ट है oxytocin is secreted by, option है posterior pituitary, pineal gland, adrenal medulla या किडनी। तो ऑक्सीटोसिन जो होता है ये भी पिट्यूटरी से सिक्रेट होता है और ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी से सिक्रेट होता है, ठीक है। जो पिट्यूटरी की पोस्टीरियर लोब होती है ना, उससे ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन ये दो हार्मोन सिक्रेट होते हैं। वैसोप्रेसिन को एंटी डायूरेटिक हार्मोन भी बोलते हैं, ठीक है। और ये ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन दोनों ही क्या होते हैं, नोना पेप्टाइड होते हैं। और जो पीनल ग्लैंड है ये मेलाटोनिन सिक्रेट करती है। एड्रिनल मेडुला जो है इससे एड्रेनलिन और नोर एड्रेनलिन सिक्रेट होते हैं, ठीक है। और जो किडनी है, किडनी से जो रेनिन जो हार्मोन होता है, रेनिन सिक्रेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which endocrine gland is present in front of larynx, ठीक है। लैरिंग्स के सामने कौन सी एंडोक्राइन ग्लैंड प्रेजेंट है? ऑप्शंस है पैरा थायराइड, थायराइड, थाइमस या एड्रिनल। तो इसका हो जाएगा ये थायराइड ग्लैंड जो होती है ये होती है, ठीक है। थायराइड ग्लैंड का पोजीशन हम देख लेते हैं कहाँ पर होती है, सिचुएटेड इन नेक, ये नेक के अंदर होती है, ठीक है। In front of larynx and trachea at the level of C five to T one vertebrae, ठीक है। तो ये इसकी किसकी थायराइड ग्लैंड जो होती है उसकी पोजीशन है। तो ये भी पूछ लेते हैं।
और ये जो एड्रिनल ग्लैंड होती है कहाँ पर होती है? किडनी के ऊपर प्रेजेंट होती है, ठीक है, on upper pole of kidney. Next है पैराथॉर्मोन्स रेगुलेट द, ऑप्शंस है blood calcium concentration, basic metabolic rate, maintenance of electrolyte balance, maintenance of carbohydrate, protein and fat metabolism. तो इसको अब जो क्वेश्चन है इनमें मैंने चार चार क्वेश्चन इंक्लूड करने की कोशिश करी है। देखो पैराथा पैराथॉर्मोन रेगुलेट्स किसको रेगुलेट करता है? पैराथॉर्मोन जो पैराथायरॉयड ग्लैंड से सिक्रेट होती है, क्या रेगुलेट करती है? ये कैल्शियम की कंसंट्रेशन को रेगुलेट करते हैं, ठीक है, कैल्शियम के लेवल को बढ़ाते हैं ये पैराथॉर्मोन्स जो होते हैं। तो इसलिए अगर पैराथॉर्मोन्स कम हो जाते हैं तो कैल्शियम का लेवल भी कम हो जाता है। अभी नेक्स्ट आगे क्वेश्चन आएगा उसमें ये बात डिस्कस करेंगे हम, ठीक है। और ये बेसिक मेटाबॉलिक रेट को कौन रेगुलेट करते हैं? थायराइड हार्मोन होता है, टी थ्री टी फोर होते हैं, ये बेसिक मेटाबॉलिक मेटाबॉलिक रेट होता है, बी एम आर जो होता है बॉडी का, उसको रेगुलेट करते हैं। और maintenance of electrolyte balance, electrolyte balance को कौन मेंटेन करता है? इसमें कौन सा हार्मोन होता है? एल्डोस्टेरोन आता है, ठीक है। एल्डोस्टेरोन क्या होता है? मिनरलोकोर्टिकोइड होता है। और जो maintenance of carbohydrate, protein and fat metabolism, इसको कौन रेगुलेट करता है? Carbohydrate metabolism, protein metabolism, fat metabolism, ये ग्लूकोकोर्टिकोइड्स जो होती है वो रेगुलेट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है diabetes insipidus occur due to, options है deficiency of anti diuretic hormone, hyperthyroidism, hypothyroidism, adrenal insufficiency. तो डायबिटीज इंसिपिडस होती है, क्यों होती है? एंटी डायूरेटिक हार्मोन की डेफिशिएंसी से होती है, तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ठीक है। और जो ये हाइपरथायरॉयडिज्म होता है, थायराइड हार्मोन्स की एक्सेस होगी तो हाइपरथायरॉयडिज्म होता है, तो उससे कौन सी डिजीज होती है? उससे ग्रेव डिजीज होती है, ठीक है। और हाइपोथायरॉयडिज्म अगर होगा, थायराइड हार्मोन की डेफिशिएंसी होती है, तो उससे कौन सी डिजीज होती है? उससे होता है क्रिटिनिज्म होता है चिल्ड्रन में, ठीक है, बच्चों में क्रिटिनिज्म है। और मिक्सोडिमा किस में होता है? अडल्ट्स में होता है, ठीक है। और एड्रिनल इनसफिशिएंसी से कौन सी डिजीज होती है? एडिसन्स डिजीज होती है। नेक्स्ट है tetany is related to, option है hypoparathyroidism, hyposecretion of growth hormone, excessive growth hormone, none. तो अभी मैंने आपको बताया था हाइपोपैराथायरॉयडिज्म अगर होता है तो उससे कैल्शियम का लेवल कम हो जाएगा, हाइपोकैल्सीमिया हो जाएगा। हाइपोकैल्सीमिया होने से क्या होता है? टिटैनी हो जाता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। और हाइपोसिक्रेशन ऑफ ग्रोथ हार्मोन अगर कम होते हैं तो उससे होता है यंग्स में ड्वार्फिज्म होता है, अडल्ट्स में एक्रोमिक्रिया होता है, ठीक है। और ग्रोथ हार्मोन अगर ज़्यादा होते हैं, एक्सेसिव ग्रोथ हार्मोन से क्या होता है? चिल्ड्रन जो चाइल्डहुड में तो क्या हो जाएगा? गिगेंटिज्म हो जाता है, अडल्ट्स में क्या होता है? एक्रोमेगाली हो जाएगा।
नेक्स्ट है only movable bone of skull, options है मैक्सिला, मैंडिबल, स्फिनोइड, नन। तो ओनली मूवेबल से याद रखना है मैंडिबल, मैंडिबल मतलब एबल है ये मूव करने के, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। मैंडिबल जो होती है ये only movable bone of skull होती है, ठीक है। ये मैंडिबल और मैक्सिला जो होती है इनके अंदर जो हमारे टीथ होते हैं ना वो एम्बिडेड होते हैं मैंडिबल और मैक्सिला के अंदर। जो मैक्सिला जो होती है तो अपर जो बोन को बोलते हैं मैक्सिला, और मैंडिबल होती है लोअर जो बोन को बोलते हैं मैंडिबल। नेक्स्ट क्वेश्चन है tongue is attached to bone called, option है हायोइड, मैंडिबल, नेजल, वोमर। तो टंग अटैच होती है हायोइड बोन से, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है first vertebrae of vertebral column, atlas, axis, coccyx, none. तो पहली वर्टिब्री कौन सी, कौन सी होती है? एटलस होती है। उसके बाद सेकंड होती है axis. Next total number of pairs of ribs in thoracic cage is ten, twelve, fourteen, sixties. तो रिब्स होते हैं कितने पेयर रिब्स प्रेजेंट होते हैं? ट्वेल्व पेयर रिब्स प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट है largest and and strongest bone in the body is, options है ह्यूमरस, फीमर, टीबिया, रेडियस। तो स्ट्रॉन्गेस्ट बोन और लॉन्गेस्ट, सबसे लंबी और सबसे स्ट्रॉन्ग बोन होती है फीमर बोन होती है, ठीक है। नेक्स्ट है शोल्डर जो is a type of, shoulder joint है ये, ठीक है। शोल्डर जॉइंट जो है वो ये जॉइंट आएगा, shoulder joint. Shoulder joint is a type of, options है hinge joint, ball and socket joint, pivot joint, gliding joint. तो शोल्डर जॉइंट किस में आता है? ये बॉल एंड सॉकेट इस जॉइंट में आता है, ठीक है, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट में आता है। इसका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार देखो हम जॉइंट्स के बारे में देख लेते हैं। जॉइंट्स जो होते हैं इनमें एक तो होते हैं फाइब्रस जॉइंट्स, जिनको फिक्स, फिक्स्ड जॉइंट्स भी बोलते हैं और इमूवेबल जॉइंट्स भी बोलते हैं। इसमें कौन से आते हैं? Joints between bones of skull, ठीक है। स्कल की बोन्स के बीच में जो जॉइंट्स होते हैं वो क्या होते हैं? फाइब्रस होते हैं, फिक्स्ड होते हैं। दूसरे टाइप के जॉइंट्स होते हैं कार्टिलेजिनियस जॉइंट, या जिनको क्या बोलते हैं? स्लाइटली मूवेबल जॉइंट्स भी बोलते हैं। इसमें कौन से आते हैं? जॉइंट्स ऑफ प्यूबिक बोन, ठीक है। एक तीसरे टाइप के होते हैं साइनोवियल या फ्रीली मूवेबल जॉइंट्स, ठीक है। तीन टाइप के जॉइंट्स होते हैं, तो तीसरे टाइप के साइनोवियल या फ्रीली मूवेबल जॉइंट्स होते हैं। तो इनमें साइनोवियल जॉइंट्स में कौन से आते हैं? ये सारे आते हैं। साइनोवियल या फ्रीली मूवेबल जॉइंट्स जो है उसमें कौन कौन से आएंगे? हिंज जॉइंट आता है, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट आता है, पिवोट जॉइंट, ग्लाइडिंग जॉइंट आता है, कॉन्डिलॉइड जॉइंट आता है, सैडल जॉइंट आता है। ये सारे आते हैं साइनोवियल या फ्रीली मूवेबल जॉइंट्स में। तो हिंज जॉइंट किस में प्रेजेंट होता है? एल्बो एंड नी जॉइंट्स जो होते हैं, एल्बो का जॉइंट और नी जॉइंट जो होता है वो हिंज जॉइंट में आते हैं। बॉल एंड सॉकेट में कौन से आता है? शोल्डर और हिप जॉइंट आते हैं। पिवोट जॉइंट में आता है joint between radius and ulna, जो आप हाथों में प्रेजेंट होते हैं ना रेडियस और अल्ना, उसके बीच में जॉइंट्स। और ग्लाइडिंग जॉइंट्स कहाँ होते हैं?
ये होती है joints between carpal of the hand and tarsal of the foot, ठीक है। ये कार्पल्स और टार्सल्स, कार्पल्स जो होती है हाथ में होती है, टार्पल्स, टार्सल्स फुट में होती है। तो उनके बीच में जो जॉइंट्स हैं, ये कार्पल्स के बीच में जॉइंट्स और टार्सल्स के बीच में ग्लाइडिंग जॉइंट्स होते हैं। कॉन्डिलोइड जॉइंट जो होता है वो कहाँ पर होता है? रिस्ट बोन में होता है कॉन्डिलोइड जॉइंट। और एक सैडल जॉइंट होता है वो थंब के अंदर होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है total number of bones in body is, options है two ten, two zero six, two fifty five या वन जीरो एट। तो ये कितनी होती है? टू जीरो सिक्स हो जाएगा, टू हंड्रेड सिक्स होती है बोन्स। नेक्स्ट है collar bone is clavicle, sternum, scapula, patella. तो कॉलर बोन क्या होती है? क्लेविकल होती है, ठीक है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। स्टर्नम जो है इसको ब्रेस्ट बोन भी बोलते हैं, चेस्ट बोन भी बोलते हैं, एक फ्लैट बोन होती है, ठीक है। स्कैपुला भी फ्लैट बोन होती है। और जो पटेला जो है इसको नी कैप भी बोलते हैं, और ये क्या होती है? सिस्मोइड बोन में आती है पटेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है the ear is supplied with cranial nerve number, option है सेकंड, एट्थ, फर्स्ट या ट्वेल्थ। तो ईयर जो सप्लाई, ईयर जो ईयर के पास कौन सी नर्व जाती है? तो ये एट्थ क्रेनियल नर्व जो होती है ना वो जाती है, ठीक है। एट्थ क्रेनियल नर्व को क्या बोलते हैं? वेस्टिब्यूलो कोक्लियर बोलते हैं या ऑडिटरी नर्व भी बोलते हैं, ठीक है। ये ईयर के पास जाती है। और ये सेकंड जो है ये ऑप्टिक नर्व होती है, ठीक है, जो आई से अटैच होती है। फर्स्ट कौन सी होती है? ऑल्फैक्टरी नर्व होती है, रिलेटेड टू स्मेल सेंसेशन। और जो ट्वेल्थ है ये हाइपोग्लोसल नर्व होती है, मूवमेंट ऑफ टंग को रेगुलेट करती है ये, ठीक है। तो एक बार हम क्रेनियल नर्व्स के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। मैंने सारे क्रेनियल नर्व्स और उनके फंक्शन लिखा हुआ है, ठीक है। इधर मैंने नंबर लिख दिए, इधर इनको नेम लिख दिए, इधर इनके फंक्शंस लिख दिए, ठीक है। ये कितनी होती है? ट्वेल्व होती है, ठीक है। तो फर्स्ट जो है वो होती है ऑल्फैक्टरी, फिर ऑप्टिक होती है, ऑक्यूलोमोटर, ट्रोक्लियर या पैथेटिक, ट्राइजेमिनल, एब्ड्यूसेंस, फेशियल, फिर वेस्टिबुलोकोक्लियर, फिर glossopharyngeal, vagus, spinal accessory, hypoglossal, ये सारी होती है। तो देखो इसको याद करने का एक तरीका पहले हम पढ़ा करते हैं ना, जब देखो ओप्टा फेगवा आपको पता भी होगा, याद भी होगा, इससे हम इनको याद करा करते थे। तो देखो ओ से क्या होता है? ऑल्फैक्टरी। फर्स्ट जो होती है ऑल्फैक्टरी होती है, स्मेल से रिलेटेड होती है, ठीक है। फिर होती है ऑप्टिक, ऑप्टिक होती है वो विजन से रिलेटेड होती है, आई से अटैच होती है। फिर होती है ओक्यूलोमोटर, ये होती है आई की मूवमेंट में हेल्प करती है। अब ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कौन कौन सी क्रेनियल नर्व्स होती है जो आई की मूवमेंट में हेल्प करती है, कौन कौन सी हो गई? थ्री, फोर और सिक्स, ठीक है। थ्री, फोर और सिक्स है जो आई की मूवमेंट से रिलेटेड होती है, ठीक है। फोर्थ नंबर पे आता है पी, तो इसको ट्रोक्लियर भी बोलते हैं, पैथेटिक भी बोलते हैं, ठीक है। आ, तो हम पी से हो जाएगा ये पैथेटिक, इसको ट्रोक्लियर भी बोलते हैं, ये आई मूवमेंट से रिलेटेड होती है। फिर होती है टी, टी से होता है ट्राइजेमिनल, ट्राइजेमिनल जो होती है च्यूइंग से रिलेटेड होती है, ठीक है। फिर होती है एब्ड्यूसेन, फिर ओप्टा, टी ए आ रहा है ना, ए से हो जाएगा एब्ड्यूसेंस, एब्ड्यूसेंस जो ये भी किससे, आई की मूवमेंट से रिलेटेड होती है। उससे उसके बाद है ओप्टा फै, फै से हो ये फेशियल, जो फेशियल एक्सप्रेशन से रिलेटेड होती है, फेशियल नर्व होती है। उसके बाद हो गई ये एट्थ वाली है, कौन सी है ये? ये वेस्टिबुलो कोक्लियर होती है। हमारे इसमें एफ ए आ रहा है ना, तो इसको ऑडिटरी भी बोल सकते हैं, ठीक है। ऑडिटरी या वेस्टिबुलो कोक्लियर जो एट्थ क्रेनल नर्व होती है, ये हीयरिंग और बैलेंस से रिलेटेड होती है, ठीक है। उसके बाद नाइन्थ पे, नाइन्थ पे कौन सा आ गया? ओप्टा एफ ए जी, ठीक है। जी से ग्लोसोफेरिंजियल जो होती है स्वेलोइंग से रिलेटेड होती है, ठीक है। एफ ओप्टा एफ ए जी वी वा वी ए एच, ठीक है। तो टेंथ वाली वैगस नर्व होती है, डाइजेशन से रिलेटेड होती है। फिर इसको एसेसरी स्पाइनल बोल दो या स्पाइनल एसेसरी बोल दो, ठीक है। ये हेड मूवमेंट से रिलेटेड होती है। और लास्ट होती है हाइपोग्लोसल, जो क्या रेगुलेट करती है, मूवमेंट ऑफ टंग रेगुलेट करती है, ठीक है। तो इनमें से कोई सा भी, कोई सी भी पूछ सकते हैं, इसलिए मैंने सारी ही यहाँ पर आपको बता दी हैं। नेक्स्ट है vestibule is present in, option है external ear, middle ear, internal ear, none. तो वेस्टिब्यूल होता है कि इंटरनल ईयर के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। जो जो एक्सटर्नल ईयर होता है इसके अंदर पिना आता है, फिर होता है मिडल ईयर, उसमें टिम्पैनिक कैविटी आती है, और जो ईयर की बोन्स होती है जिसको क्या बोलते हैं, ऑडिटरी ओसिकल्स भी बोलते हैं, मैलियस इनकस स्टेपिस, जो ईयर की बोन्स होती है वो आती है मिडल ईयर में। फिर इंटरनल ईयर होता है उसके अंदर आती है सेमी सर्कुलर कैनाल आती है, कोकलिया आता है, वेस्टिब्यूल भी इसी में आता है, ठीक है। ये सेमी सर्कुलर कैनाल तीन होती है, ठीक है, और ये बैलेंस को रेगुलेट करती है, ठीक है। बॉडी का बैलेंस जो बनता है ना वो यही यहीं से ये सेमी सर्कुलर कैनाल्स जो ये रिस्पॉन्सिबल होती है। और जो कोकलिया किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ये हियरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। जो कोकलिया होता है कैसा होता है, ये रिजेंबल स्नेल्स शेल। तो ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि ईयर का कौन सा पार्ट है जो स्नेल्स शेल के जैसा है, तो कोकलिया होता है, ठीक है। तो ये इसका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है rod and cones are present in, option है कॉर्निया, आयरिस, प्यूपिल, रेटिना। तो रोड एंड कोन्स कहाँ पर होती है, रोड सेल्स और कोन सेल्स होते हैं रेटिना में होती है, ठीक है। जो आई होती है, आई में भी ऐसे होता है, outer layer, middle layer layer होती है, इनर लेयर होती है। आउटर लेयर होती है उसमें क्या आता है, कॉर्निया और स्क्लेरा आता है, ठीक है। जो मिडल लेयर होती है उसमें कौन कौन से पार्ट्स आते हैं, आयरिस, सीलियरी बॉडी और कोरोइड आता है। और इनर लेयर के अंदर रेटिना आता है, रेटिना के अंदर रोड सेल्स होती है, कोन सेल्स प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट है myopia is corrected by, options है plane lens, concave lens, convex lens, cylindrical lens. तो मायोपिया को करेक्ट करते हैं किससे, इसके लिए कॉनकेव लेंस यूज करते हैं, ठीक है। और हाइपरमेट्रोपिया के लिए कॉन्वेक्स लेंस यूज करते हैं। और एक और एस्टिग्मेटिज्म जो होता है उसके लिए सिलेंड्रिकल लेंस यूज करते हैं।
नेक्स्ट है नंबर ऑफ सर्वाइकल वर्टिब्री, ठीक है, तो ये कितनी होती है, सेवन ट्वेल्व फाइव, ये फाइव ही लिख दिया मैंने, ठीक है। तो ये जो cervical vertebrae total number of vertebrae कितनी होती है, थर्टी थ्री होती है, ठीक है। तो इसमें सब एक तो होती है सर्वाइकल, कितने टाइप की होती है, सर्वाइकल होती है, थोरेसिक होती है, लंबर होती है, सैक्रल होती है और एक कोकिक्स होती है, ठीक है। तो ये सर्वाइकल कितनी होती है, सेवन होती है, थोरेसिक कितनी होती है, ट्वेल्व होती है, लंबर होती है फाइव और सैक्रल होती है फाइव होती है, बट फ्यूज होके वन बन जाती है, ठीक है। ये फाइव की फाइव फ्यूज हो जाती है। और कोकिक्स कितनी होती है, फोर होती है, ये भी क्या होती है, फ्यूज्ड होती है, ठीक है। तो ये, ये मैंने इसलिए लिखा था क्योंकि मुझे सारे टाइप्स बताने थे ना, इसलिए। नेक्स्ट है which part of brain is concerned with maintenance of posture and balance. Options है cerebrum, cerebellum, medulla oblongata, none of the above. तो ब्रेन का कौन सा पार्ट है जो किसको रेगुलेट करता है, पोस्चर एंड बैलेंस को, तो ये होता है सेरिबैलम होता है, ठीक है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ऐसे भी क्वेश्चन आता है, अल्कोहल जो होता है वो किस पार्ट को अफेक्ट करता है, तो उसका भी आंसर क्या आता है, सेरिबैलम आएगा, ठीक है। और सेरिब्रम जो होता है लार्जेस्ट पार्ट होता है ब्रेन का। और जो मेडुला ओब्लिंगेटा होता है इसके अंदर ऐसे क्वेश्चन आता है जैसे ऐसे जगह रेस्पिरेटरी सेंटर जो है वो कहाँ पर होता है, तो मेडुला ओब्लिंगेटा के अंदर रेस्पिरेटरी सेंटर होता है, कार्डियोवास्कुलर सेंटर होता है, वैसोमोटोर सेंटर होता है और एक रिफ्लेक्स सेंटर होता है, जैसे स्नीजिंग, कफिंग, स्वेलोइंग, वॉमिटिंग, ये सब रिफ्लेक्स में आ जाएंगे। तो ये सब सेंटर्स कहाँ पर होते हैं, मेडुला ओब्लिंगेटा के अंदर प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है Kupffer cells are present in, option है ब्रेन, लंग, बोन या लीवर। तो क्यूफर सेल्स किस में प्रेजेंट होती हैं, ये लीवर के अंदर प्रेजेंट होती हैं, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। तो इस वीडियो में हमने ये फिफ्टी क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए, मैंने इनको एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश की है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, और अभी एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को देना है, ठीक है। तो ये है क्वेश्चन जो आप लोगों के लिए है, mitochondria of a cell is also known as, option है factory of protein synthesis, suicidal sac, power house, storage site, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोगों को, को कमेंट बॉक्स में देना है। तो इस वीडियो में इतना ही, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, share करना। Okay, thank you.